हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज हम बताने जा रहे हैं दोस्तों कि सिंगल फेस से कैसे ampere निकालते हैं, है ना। दोस्तों ampere तीन प्रकार से निकालते हैं, मैंने आपको बता दिया है कि डीसी ampere होता है, एक सिंगल फेस से ampere होता है और एक थ्री फेस से ampere होता है, है ना। यदि आपसे कोई पूछता है कि एक ampere बराबर कितने watt होता है, तो दोस्तों आपको सबसे पहले क्वेश्चन ये बनता है कि वो डीसी ampere से है या सिंगल फेस से ampere निकालने को बोल रहा है या थ्री फेस से निकालने को बोल रहा है, क्योंकि दोस्तों तीनों में अलग अलग लोड के हिसाब से, अलग अलग volt के हिसाब से, अलग अलग ampere के हिसाब से दोस्तों सभी का अलग अलग वैल्यू आती है, सभी का अलग अलग आंसर आता है। तो आज हम इस वीडियो में ये डिस्कस करने जा रहे हैं कि सिंगल फेस से ampere कैसे निकालते हैं, सिंगल फेस का फॉर्मूला क्या होता है, तो सब कुछ आज अपन इसमें जान लेते हैं। बस एक रिक्वेस्ट है दोस्तों कि यदि हमारे चैनल पे आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सिंगल फेस ampere कैसे निकालते हैं ना। तो सिंगल फेस से जो ampere निकालने का फॉर्मूला है ये आप देख रहे हैं कि P equal to V into I into cos theta. दोस्तों कॉस थीटा पावर फैक्टर कहलाता है, इसको अपन P और F से भी दर्शा सकते हैं, है ना। तो जो कॉस थीटा होता है वो पावर फैक्टर होता है और जो I होता है वो ampere होता है कि कितना ampere निकालना है, एक ampere कितना ampere आ रहा है, किससे अपन watt निकालते हैं। तो ये एक दूसरे, ये यहाँ पर दो चीज़ों की वैल्यू यदि इनमें से पता होती है तो तीसरी चीज़ को अपन निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे एक ampere, तो यहाँ पे एक ampere रख लेंगे। volt कितना आ रहा है आता है दोस्तों सिंगल फेस में 220 volt आता है, 220 volt के आसपास आता है। तो 220 volt जो होता है यहाँ रख लेंगे। अपन को अब यहाँ पे watt निकालना है कि एक ampere बराबर कितने watt होते हैं, तो यहाँ पे अपन watt ज्यों का त्यों रखेंगे क्योंकि अपन को निकालना है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सूत्र से। ये देखिए आपके सामने सिंगल फेस निकालने का जो ये फॉर्मूला है और उसको अपन सॉल्यूशन करते हैं। तो सॉल्यूशन कैसे किया गया है वो मैं आपको डिटेल में बता रहा हूँ दोस्तों। जैसे कि मैंने बताया कि P जो होता है, P equal to power, ये अपन को निकालना होता है, तो ये अपन निकालेंगे, ये ज्यों का त्यों उतर जाएगा नीचे। volt दोस्तों सिंगल फेस जो होता है, सिंगल फेस में कितने volt मिलते हैं, 220 volt मिलते हैं, है ना दोस्तों। तो सिंगल फेस में 220 volt मिलते हैं, तो ये volt अपन को 220 ये यहाँ पे आ गया। अब दोस्तों ampere कितने ampere अपन को निकालना है, एक ampere बराबर कितने watt होते हैं, ये अपन का क्वेश्चन है, है ना। तो एक ampere निकालना है तो यदि यहाँ पर सीधे एक ampere रख लेंगे, एक ampere आई की जगह, और कॉस थीटा जैसे कि मैंने बताया जीरो पॉइंट एट है यहाँ पर, है ना। तो दोस्तों जो कॉस थीटा होता है जीरो पॉइंट एट होता है, ये क्या होता है दोस्तों, पावर फैक्टर होता है, जो मीटर में अपन को पता चलता है कि ये पी एफ है, मतलब पावर फैक्टर कितना है। दोस्तों जो पावर फैक्टर होता है वो बहुत ही अच्छा होता है यदि वो आठ से नौ के आसपास हो। दोस्तों पावर फैक्टर यदि वन पॉइंट से कुछ यदि चला जाता है या एक भी हो जाता है तो अपना वोल्टेज कहीं पे लफड़ा कर रहा है, इस वजह से, या अपनी अर्थिंग कहीं पे वो ग्राउंड हो रही है या कुछ का कुछ तो लफड़ा है। तो यदि अपन चाहते हैं कि मीटर में रीडिंग अच्छा है, बिजली बिल अपन को उतना ही मिले जितना अपन यूज कर रहे हैं, तो अपना पावर फैक्टर का होना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। पावर फैक्टर का सही होना भी बहुत ज़रूरी है। जीरो पॉइंट एट से लेके जीरो पॉइंट नाइन या जीरो पॉइंट नाइन फाइव तक आपका अच्छा मान सकते हैं। उसके ज़्यादा जा रहा है तो दोस्तों लफड़ा है, और यदि उससे कम भी आ रहा है, जीरो पॉइंट एट से कम आ रहा है, जीरो पॉइंट छः सात, तो उसमें भी लफड़ा है। तो जो बेस्ट पावर फैक्टर होता है दोस्तों वो जीरो पॉइंट एट से लेकर जीरो पॉइंट नाइन तक ही रहे तो ज़्यादा अच्छा होता है। तो उसी तरह से दोस्तों कॉस थीटा का यहाँ पे फॉर्मूला है, यहाँ पे दर्शाया जाता है। तो यहाँ पे जीरो पॉइंट एट अपना कॉस थीटा मतलब पावर फैक्टर आ जाता है यहाँ पे। तो उसके बाद इनको सॉल्व करते हैं दोस्तों कि जो अपन ने फॉर्मूला दिया था कि पी इक्वल टू पावर बराबर volt 220 रखा था और एक ampere ज्ञात करना है तो अपन को एक ampere रख लिया और कॉस थीटा पावर फैक्टर जो होता है अपना जीरो पॉइंट एट रख लिए। दोस्तों इन सभी को सॉल्व करने में अपना जो आता है वो वन सेवेंटी सिक्स watt आता है, है ना। तो दोस्तों अपन ये मान सकते हैं कि जो एक ampere बराबर वन सेवेंटी सिक्स watt होता है, है ना। तो, तो दोस्तों अपन को यदि कोई क्वेश्चन करता है कि चलो बताओ एक ampere में kitne watt होते हैं या kitne watt में एक ampere होते हैं, तो कुछ भी आंसर बताने से पहले अपन को ये नहीं बोलना है कि सर 176 watt में एक ampere होता है, तो वो अपना क्वेश्चन गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों सामने वाले ने पूछा ही नहीं कि आप किस में बताइए, आप डीसी में बताइए, थ्री फेस में बताइए या सिंगल फेस में बताइए। जब अपन को कोई पूछता है कि एक ampere बराबर kitne watt होते हैं और वो यदि नहीं बताता है कि किससे बताना है, डीसी से या सिंगल फेस से थ्री फेस से, तो अपना ये क्वेश्चन बनता है उसी से पहले कि सर आपको डीसी में बताना है या सिंगल फेस में या थ्री फेस में। जब सामने वाला बंदा बोलता है कि इस चीज़ में बताइए, तब अपन को उस चीज़ के अकॉर्डिंग जवाब देना है, क्योंकि मैंने आपको बता दिया है कि तीनों का ampere अलग अलग होता है, तीनों अलग अलग फॉर्मूले से निकलते हैं और तीनों की वैल्यू भी आंसर भी अलग अलग होता है। <clears throat> तो यहाँ पे सिंगल फेस, यदि वो बोलता है कि चलो बताओ सिंगल फेस में एक ampere बराबर kitne watt होते हैं, तो अपन इस पूरे क्वेश्चन को हल करेंगे, इस पूरे का सॉल्यूशन देंगे। सॉल्यूशन निकालने के बाद इतना अपना 176 watt आता है, ये अपना आंसर कहलाता है, है ना। तो आई आई थिंक दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी और उम्मीद करता हूँ दोबारा आपको देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में इसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद दोस्तों।